तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर टोटल जो है बैलेंस जो है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं कि इस PPF अकाउंट में कितने बैलेंस है। लेकिन स्टेटमेंट के सहायता से मैं आपको बताऊं। जय श्री राम भाइयों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आप भी PPF अकाउंट का इस्तेमाल करते हैं और उसमें पैसे जमा करते हैं तो फाइनेंशियल ईयर बीत चुका है और नया फाइनेंशियल ईयर का शुरुआत भी हो चुका है। तो जब भी फाइनेंशियल ईयर क्लोज होता है तो PPF अकाउंट में जितने भी पैसे रहते हैं उस पर इंटरेस्ट मिलता है। तो आपको कितना इंटरेस्ट मिला मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, और मुझे जो है ये फाइनेंशियल ईयर क्लोज हुआ है इसमें मुझे कितने का इंटरेस्ट मिला है मैं आपको बताने वाला हूं। और किस डेट को आप पैसे जमा करेंगे तो उस पर आप अच्छे खासे इंटरेस्ट गेन कर सकते हैं यानी प्राप्त कर सकते हैं, उसे भी मैं आपको इसी वीडियो में शेयर करने वाला हूं। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है। उसके बाद से सिंपली आपको करना क्या है, गूगल क्रोम पे आना है। आने के बाद से आपको ऑनलाइन एस बी आई लिखकर सर्च करना है। जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर मैं चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ किस तरह से आपको प्रोसेस करना है। ऑनलाइन एस बी आई लिखकर सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑफिशियल साइट देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से यहाँ पर नेटवर्क स्लो है, लोड ले रहा है। इसमें आपको यहाँ पर पर्सनल बैंकिंग में लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा। सिंपल आपको इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर से आपको यहाँ पर कंटिन्यू टू लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसमें आपको यहाँ पर अपना यूजर नेम देना है और पासवर्ड देना है। और नीचे में यहाँ पर ये जो कैप्चा देख पा रहे हैं इमेज पे, सेम टू सेम कैप्चा को आपको यहाँ पर फिल करना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके बैंक खाते में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर ओ टी पी सेंड किया जाएगा। सिंपल आपको उस ओ टी पी को फिल करना है और आप सफलतापूर्वक स्टेट बैंक के नेट बैंकिंग में आ जाएंगे। जैसे ही आएंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए ये मिस्टेक से ओपन हो गया, इसको साइड करते हैं। पेन को मैं ओपन कर लिया हूँ। तो आपको यहाँ पर देखने के लिए कितना इंटरेस्ट मिला आपको ऊपर में ही आपको यहीं पर PPF अकाउंट के नाम से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन में इसे देख रहे हैं तो सिंपल आपको डिपॉजिट वाले सेक्शन में आना है। किस वाले सेक्शन में आना है? डिपॉजिट एंड इन्वेस्टमेंट वाले सेक्शन में आएंगे तो आपको अदर अकाउंट के नाम से वहां पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप वहां पे आ सकते हैं। तो यहाँ पर मैं नेट बैंकिंग की सहायता से लॉगिन किया हूँ। तो यहाँ पर सिंपल <clears throat> आप देख सकते हैं कि ये मेरा PPF अकाउंट है। यहाँ पर नीचे में आएंगे तो आपको यहाँ पर व्यू ऑल बैलेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे यहाँ व्यू ऑल बैलेंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर टोटल जो है बैलेंस जो है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं कि इस PPF अकाउंट में कितने बैलेंस है। लेकिन स्टेटमेंट के सहायता से मैं आपको बताऊंगा। तो सिंपल नहीं आपको यहाँ पर ये जो अकाउंट है, अकाउंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर नीचे में डेटा देखने के लिए मिल जाएगा, यानी स्टेटमेंट देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इकतीस मार्च को जो मुझे क्रेडिट मिला है, क्रेडिट इंटरेस्ट के रूप में आया है, अकाउंट में क्रेडिट हुए हैं, वह हुआ है चौबीस सौ दो रुपये। तो मेरा बैलेंस जो है इतना हो चुका है। और जो है मैं आपको यहाँ पर तेईस में दिखाना चाहूँगा कि तेईस में मैं कितना रुपये जमा किया हूँ। तो सिंपल ही नीचे की ओर मैं स्क्रॉल करता हूँ, नीचे की ओर स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि दो हज़ार तेईस में यदि आप देखेंगे तो यहाँ पर एक यह जमा हुआ है, दो हज़ार तेईस में जमा हुआ है, यानी कि नौ हज़ार जमा हुआ है। उसके बाद से यहाँ पर तो फाइनेंशियल ईयर पहले समझ लेते हैं, एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक जो होता है फाइनेंशियल ईयर होता है। तो मार्च में कैलकुलेट नहीं करेंगे, अप्रैल से हम कैलकुलेट करते हैं कितना जमा किए हैं। तो यहाँ पे इंटरेस्ट जो है ये पिछले बार का इंटरेस्ट मिला है, यहाँ पर देख सकते हैं चौदह सौ पैंसठ रुपये। तो यहाँ पर जमा हुआ है, मात्र तीन ही बार जमा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं पंद्रह सौ पाँच सौ पचास एक बार, पाँच सौ एक बार और पाँच सौ पचास एक बार, यानी तीन बार जमा हुआ है। तो यहाँ पर इतना इंटरेस्ट मिला है। ये नीचे में जो भी है इसको कैलकुलेट करके यहाँ पर इंटरेस्ट दिया गया है। अगर आप इसमें मैं बताया था कोई डेट भी बताऊंगा, तो डेट जो है आपको प्रत्येक महीने के एक तारीख से लेकर आपको एक तारीख से लेकर पाँच तारीख के बीच में आपको पैसे जो हैं जमा कर।